हेलो दोस्तों, welcome to our channel SpMishra Tech. तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जनवरी 8 को खेला जाने वाला Sydney Thunder and Sydney Sixers के बीच में थर्टी फोर्थ मैच का प्रेडिक्शन के बारे में। तो वीडियो में शुरू से लेकर आखिर तक बने रहिए। फ्री में ऐसे ही क्रिकेट का प्रेडिक्शन देखने के लिए अभी हमारे इस चैनल SpMishra Tech को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर टैप कर देना। चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले ये दोनों ही टीम का प्लेइंग इलेवन का बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करेंगे सिडनी थंडर का। तो यहाँ पर आपको Matthew Gilkes, Alex Hales, Rilee Rossouw, Oliver Davies, Alex Ross, Ben Cutting, Joel Davies और इसके साथ साथ नेथन मैकेंड्रू और आपको देखने को मिलेंगे क्रिस ग्रीन, ब्रेंडन डॉगेट और उस्मान क्वादिर जैसे प्लेयर। बहुत ही अच्छा टीम है दोस्तों सिडनी थंडर। आपको पता होगा दोस्तों बीच में बहुत ही बेकार खेल रहा था, लेकिन जब ये कमबैक किया तो आप खुद ही देख सकते हो कि कितना बढ़िया खेला। बात करेंगे दोस्तों सेकेंड टीम जो कि है सिडनी सिक्सर्स। तो यहां पर आपको Josh Philippe, James Vince, Daniel Hughes और इसके साथ साथ आपको देखने को मिलेंगे Moises Henriques, Jordan Silk, Daniel Christian, Hayden Kerr, Sean Abbott, Chris Jordan, Todd Murphy और यहां पर आपको देखने को मिलेंगे इजराइल नवीद जैसे प्लेयर। तो दोस्तों ये तो बहुत ही बढ़िया टीम है। आपको पता है कि कितना अच्छा खेला है इस बार ये बीबीएल में। तो दोनों ही टीम बहुत ही अच्छे प्लेयर्स के साथ है दोस्तों, और अभी ये देखना पड़ेगा कि ये मैच पर कौन सी टीम जीत सकता है। बात करेंगे दोस्तों यहां पर ये दोनों ही टीम का रिकॉर्ड यानी हेड टू हेड। तो भाई आप देख सकते हो कि ये दोनों ही टीम के बीच में टोटल 21 मैचेस खेला जा चुका है, जिसमें से सिडनी थंडर ने 7 मैचेस जीता है और सिडनी सिक्सर को 14 मैचेस का जीत मिली है। तो आप देख सकते हो दोस्तों कि यहां पर जब भी ये दोनों ही टीम के बीच में हेड टू हेड हुआ है और जितना भी हुआ है उसमें से सिडनी सिक्सर ने डबल एडवांटेज लिया है दोस्तों सिडनी थंडर के अगेंस्ट में। मतलब आप ये भी कह सकते हो कि भाई सिडनी सिक्सर तो कुचल ही दिया है सिडनी थंडर को, क्योंकि जब हेड टू हेड की बात आती है तो सिडनी सिक्सर बहुत आगे है अगर कंपेयर करेंगे थंडर के अगेंस्ट में। बात करेंगे दोस्तों यहां पर पिच रिपोर्ट का, तो ये मैच सिडनी सोगर स्टेडियम पर होने वाला है जो कि सिडनी थंडर का ही होम ग्राउंड होगा दोस्तों। अभी बात करेंगे दोस्तों यहां पर कुछ रिकॉर्ड्स का, तो आप देख सकते हो कि यहां पर टोटल 30 मैचेस खेला जा चुका है, जिसमें से फर्स्ट बैटिंग करने वाला टीम 16 मैचेस जीता है, सेकंड बैटिंग करने वाला टीम 14 मैचेस जीता है, कोई मैचेस टाई नहीं रहा है। तो भाई यहां पर ऐसा कुछ नहीं होता है कि आप फर्स्ट बैटिंग जाओ या सेकंड बैटिंग जाओ, क्योंकि सिर्फ जो फर्स्ट बैटिंग गया है जो भी टीम, तो वहां पर दोस्तों सिर्फ और सिर्फ दो मैचेस का ही बढ़त है अगर कंपेयर करेंगे सेकंड बैटिंग से। बात करेंगे दोस्तों एवरेज स्कोर का, तो भाई फर्स्ट इनिंग्स का एवरेज स्कोर 150 है, हाई स्कोर का बात करेंगे तो 195 और लो स्कोर, ये बहुत ज्यादा ध्यान देने वाली बात है कि 15 रन ही है दोस्तों। जी हाँ, और 15 रन कब बना था? इस बार बीबीएल में बना था, और ये बनाया किसने भाई? सिडनी थंडर ने, मतलब अपने ही होम ग्राउंड में बहुत ही बुरी तरह से हार गया था दोस्तों सिडनी थंडर और इतना घटिया परफॉर्मेंस दिया था कि भाई 15 रन में ऑल आउट हो गया था ये टीम। तो ये तो एक अलग सा प्रेशर रहेगा थंडर के ऊपर। बात करेंगे दोस्तों स्कोरिंग पैटर्न का, तो भाई बिलो 150 11 टाइम्स, 150 से 169 11 टाइम्स, 170 से 189 7 टाइम्स और 190 प्लस 1 टाइम हुआ है इसी ग्राउंड पर। दोस्तों इसी ग्राउंड पर बॉलर्स को ना बहुत अच्छा खासा मदद मिलने वाला है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। बात करेंगे दोस्तों इसी ग्राउंड पर हेड टू हेड, तो भाई इसी ग्राउंड पर ये दोनों ही टीम के बीच में टोटल सिक्स मैचेस खेला जा चुका है, जिसमें से सिडनी थंडर ने फोर मैचेस जीता है, सिक्सर्स को टू मैचेस की जीत मिली है। तो आप देख सकते हो कि टोटल हेड टू हेड में सिडनी सिक्सर्स सिडनी थंडर के अगेंस्ट में डबल एडवांटेज ले रहा है। तो इसी ग्राउंड पर सिडनी थंडर ने सिडनी सिक्सर्स के अगेंस्ट भी डबल एडवांटेज ले रहा है। तो सिडनी थंडर ने जितना भी मैच जीता है दोस्तों उसमें से बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन इसी ग्राउंड का ही रहेगा। बात करेंगे दोस्तों यहां पर ये दोनों ही टीम का सिचुएशन क्या कहता है, तो आप देख सकते हो कि हमें सिचुएशन के लिए चलना पड़ेगा पॉइंट टेबल के पास। तो यहां पर सिडनी थंडर ने एट मैचेस खेला है, फाइव मैचेस जीत के थ्री मैचेस हारा है। सिडनी सिक्सर्स ने नाइन मैचेस खेला है, फाइव मैचेस जीत के थ्री मैचेस हारा है। दोस्तों सिडनी सिक्सर्स इसीलिए पॉइंट टेबल पर ऊपर है क्योंकि भाई ये एक मैच ना ज्यादा खेला है सिडनी थंडर के हिसाब से। लेकिन आज का जो मैच होगा ये मैच पर क्या होने वाला है कि भाई अगर यहां पर थंडर जीत गया तो भाई ये सिक्सर्स को भी पीछे छोड़ देगा। तो ये मैच ये दोनों ही टीम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखिए दोस्तों सब कुछ हम बता दिए हैं, अभी बारी है हमारा पर्सनल प्रेडिक्शन का। दोस्तों अगर आपको इस मैच का ड्रीम इलेवन टीम चाहिए तो आप हमारा फ्री टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हो, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा, या फिर आप टेलीग्राम पर सर्च करिए SpMishra Tech, वहां पर भी आपको हमारा चैनल का लिंक मिल जाएगा। दोस्तों बात करेंगे मुझे क्या लगता है कौन सा टीम जीत सकता है, लेकिन उससे पहले अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो भाई प्लीज यार लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब तो जरूर करके ही जाना। आपके लिए ही मैं यहाँ पर हमेशा फ्री में ऐसे ही वीडियो बनाता रहूंगा। तो दोस्तों फाइनली बात करते हैं हमें क्या लगता है कौन सा टीम जीत सकता है। तो दोस्तों देखिए दोनों ही टीम काफी सही है, काफी स्ट्रांग है। अगर आप बहुत ज्यादा रिस्क लेना ही चाहते हो, फिर से सुन लो मैं क्या बोल रहा हूं, अगर आप बहुत ज्यादा रिस्क लेना चाहते हो तभी ये मैच में खेलना, अदरवाइज ये मैच को भाई आसानी से आप स्किप कर दो। मैं फिर से बोल रहा हूं, अगर आपको बहुत ज्यादा रिस्क लेना है तभी खेलो, अदरवाइज इसको स्किप कर दो, क्योंकि यहां पर कुछ भी हो सकता है। तो दोस्तों मेरे अकॉर्डिंग फिर भी बात करेंगे क्या लगता है, क्या मेरा पर्सनल प्रेडिक्शन रह सकता है। तो भाई मुझे ऐसा लगता है इस मैच पर सिडनी थंडर जीत सकता है। जी हां दोस्तों, मेरे अकॉर्डिंग इस मैच का विनर सिडनी थंडर हो सकता है। बाकी आपको क्या लगता है आप हमें।